आप लोग देख रहे हैं कि एक बार फिर से इजराइल और फिलिस्तीन का जो संघर्ष है, जो विवाद है, वो चर्चा में आ चुका है। तो आज की इस क्लास में हम लोग इनके बीच जो विवाद है उसकी जो संपूर्ण कहानी है उसके बारे में बात करेंगे और एक सामान्य जानकारी देख लेंगे। सबसे पहले आप लोग कहाँ चलिए, मैप पर चलिए। और मैं आप लोगों से हमेशा कहता भी हूँ कि अगर आप लोग सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हैं, स्टेट पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, वनडे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो आप लोग अपने पास एक एटलस की, मैप की किताब रखा करिएगा, मैप रखा करिएगा। और जब भी कोई देश कोई जगह चर्चा में रहती है तो तुरंत जाकर उसे मैप में आप लोग देखा करिएगा। देखिए हमारी प्यारी पृथ्वी है, इसमें आप देखेंगे ये हमारा प्यारा भारत आपको दिखाई दे रहा है। यहाँ आप देखेंगे आपको इजराइल दिखाई देगा। क्या? इजराइल दिखाई देगा। और देखिए इजराइल की अगर हम लोग राजधानी देखें तो जेरूसलम इसकी राजधानी है। इसकी सीमा आप देखते हैं कि लेबनान से लगती है, सीरिया से लगती है, जॉर्डन से लगती है और आप देखते हैं कि मिस्र से लगती है। भूमध्य सागर से भी इसकी सीमा लगती है और आप देखते हैं कि लाल सागर से भी लगती है। और आप लोगों को यहाँ की जनसंख्या की अगर हम लोग बात करें ना तो संतानवे लाख चौरानवे हजार दो सौ चालीस है यहाँ की जनसंख्या 2023 के अनुमान के हिसाब से। वहीं अगर हम लोग फिलिस्तीन की बात करें तो फिलिस्तीन ऐसा राज्य है जिसकी कानूनी स्थिति पर अभी भी विवाद बना हुआ है। और आप देखेंगे जो संयुक्त राष्ट्र के यूनाइटेड नेशंस, जिसकी स्थापना 24 अक्टूबर 1945 में हुई थी, न्यूयॉर्क यूएसए में देखने को मिलेगा उसका मुख्यालय। उसके एक सौ तिरानवे सदस्य देशों में से 138 द्वारा मान्यता प्राप्त है किसे? फिलिस्तीन को। और फिलिस्तीन भी आप देखते हैं जेरूसलम इसकी भी राजधानी देखने को मिलेगी, सीमित मान्यता मिली हुई है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। और आप देखिए यहाँ की जनसंख्या की अगर हम लोग बात करें तो इसकी अनुमान लगाया जाता है कि चौवन लाख तिरासी हजार चार सौ पचास जनसंख्या बताई जाती है। एक मैप आप लोग देख लीजिए, ये आप वेस्ट बैंक देखते हैं ना, ये वेस्ट बैंक है, गाजा पट्टी है जो चर्चा में बनी रहती है। यहाँ आप लोग देखिए, एक समय ऐसा था जब आप देखेंगे कि ये जो आप लोग हरा हरा देख रहे हैं, ये हरा आप लोगों को दिखाई दे रहा है, क्या है? फिलिस्तीन है। ये 1946 तक आप देखिए, उससे पहले इस तरह का था। और जो सफेद सफेद आप लोग देख रहे हैं ये इजराइल आप लोगों को दिखाई दे रहा है। आगे आप देखिए यूएन प्लान आया 1947 में, इसमें आप देखते हैं कि इजराइल को ये जमीन मिल गई जो सफेद सफेद आप लोग देख रहे हैं, और फिलिस्तीन सिकुड़ने लगा। यहाँ आप देखिए उन्नीस सौ उनचास सड़सठ के बीच आइए तो फिलिस्तीन सिकुड़ के यहाँ तक रह गया और आप देखिए इजराइल पूरे में फैल गया। यहाँ भी आप देखते हैं कि आपका फिलिस्तीन रह गया। और यहाँ अगर आप देखेंगे कि वर्तमान स्थिति लगभग, तो यहाँ आप लोग देख रहे हैं जो हरा हरा छोटा छोटा भाग, ये आप लोग देखेंगे यहाँ फिलिस्तीनों का कब्जा है और बाकी पूरे क्षेत्र में आप देखते हैं कि इजराइल का। यहाँ जो हरा देख रहे हैं यहाँ भी आप लोगों को फिलिस्तीन देखने को मिलेगा।
तो इसकी कहानी के लिए थोड़ा आप लोगों को पीछे जाना पड़ेगा। इजराइल और फिलिस्तीन के संघर्ष को समझने के लिए यीशु के जन्म से हजार साल पहले का सफर आपको करना पड़ेगा। उस वक्त दुनिया में धर्म के दो केंद्र थे। पहला आप देखते हैं कि हिंदुस्तान का था, जहां आप देखते हैं कि सनातन धर्म की जड़ें मजबूत हो चुकी थी, और दूसरी तरफ आप जाएंगे तो मिडिल ईस्ट आपको देखने को मिलेगा, जो रेगिस्तानी इलाका है, जहां आप देखें कि हजरत इब्राहिम उन तीन धर्मों के पैगंबर कहलाते कहलाने की ओर अग्रसर थे, जिन पर पूरी दुनिया में फैलना निश्चित था जिनका। और आप देखते हैं कि हजरत इब्राहिम हजरत हजरत इब्राहिम को यहूदी ईसाई इस्लाम में शुरुआती पैगंबर होने का दर्जा हासिल है। और साधारण भाषा में समझें तो इन्हें इन्हीं इब्राहिम की धार्मिक थ्योरी को मूसा यहूदी के पैगंबर, ईसा ईसाई के पैगंबर और मोहम्मद यानी कि इस्लाम के पैगंबर ने अपने अपने कालखंड में अपने दृष्टिकोण के साथ आगे बढ़ाया और सभी ने आप देखें कि इब्राहिम को सम्मान भी दिया है। और जो आप लोग यरूशलेम सुनते रहते हैं ना, ये आप देखेंगे तीनों धर्मों का पवित्र स्थल माना जाता है। इन तीन धर्मों के मुख्य पूर्वज इब्राहिम बने, जिनका जिक्र धार्मिक पुस्तकों में भी मिलता है। इब्राहिम के वंश में इजराइल का जन्म हुआ और उनके पोते थे वो। इजराइल ने बारह कबीलों को मिलाकर इजराइल का गठन किया, जिसे आज हम इजराइल देश के नाम से जानते हैं। किसके देश के नाम से जानते हैं? इजराइल के एक बेटे का नाम जूदा या यहूदा था, और जिनकी वजह से आप देखिए इस धर्म को आप लोग यहूदी नाम मिला। क्या मिला? यहूदी नाम मिला। इब्राहिम और इजराइल और जूदा के बाद जो नाम यहूदियों से जुड़ा हुआ है वो है हजरत मूसा का। यहूदियों के पैगंबर हुए मूसा, इनका उल्लेख कुरान और बाइबल में भी मिलता है। यूं तो यहूदियों के कई पैगंबर हुए, लेकिन मूसा सबसे प्रमुख माने जाते हैं। और इन्होंने ही वो नियम तय किए जिस पर यहूदी आगे बढ़े। और यहूदियों की धार्मिक किताब तौराह है, जो दुनिया के निर्माण से शुरू होती है और जिसे खुदा ने छह दिन में बनाया, वो समाप्त होता है होती है मूसा की मृत्यु के मृत्यु पर। ऐसी मान्यता है कि हजरत मूसा ने ही इजराइल के वंशजों को मिस्र की सैकड़ों साल पुरानी गुलामी से आज़ाद कराया था और एक आज़ाद जिंदगी दी थी। आगे आप देखेंगे, अब अगर पैगंबरों से नीचे उतरे हम लोग तो यहूदियों के इतिहास पर नजर डालें तो इसका सही सटीक इतिहास ईसा से करीब एक हजार साल पूर्व किंग डेविड के समय से मिलता है। देखिए, ईसा के जन्म की पहले की तिथि को आप लोग ईसा पूर्व कहते हैं, उनके जन्म की तिथि की बात को ईसवी कहते हैं। डेविड को इस्लाम में दाऊद के नाम से संबोधित किया गया है। किंग डेविड ने यूनाइटेड इजराइल पर शासन किया और डेविड के बेटे हुए किंग सोलोमन, जो इस्लाम में सुलेमान हुए, और इनका कालखंड ईसा से आप देखिए करीब 900 साल पहले का था। किंग सुलेमान ने यहूदियों का यहूदियों का पहला टेम्पल यरूशलेम में बनवाया, जहां भगवान याहोवा की याहोवा की पूजा होती थी। ये यहूदियों का गोल्डन टाइम था और किंग सोलोमन के पास अकूत दौलत थी, उनकी 300 रानियां थीं। इस बात का भी उल्लेख मिलता है कि किंग सोलोमन के समय में कई कई देशों की तरह ही दक्षिण भारत से भी इजराइल का व्यापार होता था। और कहते हैं कि किंग सोलोमन की मौत के बाद यहूदी बिखर गए और फिर सदियों तक आप देखिए एक छत इन्हें नसीब नहीं हुई। ईसा पूर्व 931 में यूनाइटेड इजराइल में सिविल वॉर होता है और ये इलाका उत्तर में इजराइल किंगडम और दक्षिण में आप देखिए जूदा किंगडम में बट जाता है। यहीं से इजराइल के पतन की कहानी शुरू होती है, लेकिन वो सबसे बड़ी गलती हो, होनी बाकी है और जिसने आप देखिए आने वाले 2000 साल तक यहूदियों का पीछा नहीं छोड़ा। इजराइल के बंटवारे के बाद आप देखिए वहां बेबीलोन साम्राज्य का कब्जा हुआ और जो इराक के राजा थे, और ईसा पूर्व आप देखें पाँच सौ सत्तासी में आप देखिए बेबीलोन ने यरूशलेम में किंग सोलोमन के बनाए यहूदियों के पहले मंदिर को गिरा दिया। फिर आप देखें कुछ समय बाद बीता और 516 ईसा पूर्व में इसे फिर बनाया गया, जिसे यहूदी सेकेंड टेम्पल या दूसरा मंदिर कहते हैं। और आप देखिए उस दौर में यहूदी कुछ संभले और इनकी आबादी भी लाखों में पहुंच गई थी। यहूदियों ने शिक्षा और व्यापार के जरिए खुद को मजबूत भी बनाया था। और आप देखिए ईसा पूर्व साल 332 में इजराइल की धरती पर सिकंदर ने कदम रखा और उसकी मौत तक वो राजा रहा। सिकंदर के बाद आप देखेंगे, सिकंदर के बाद विशेष नहीं हुआ कुछ, लेकिन तभी ईसा पूर्व में तिरसठ में इजराइल में रोमन की एंट्री होती है और यहूदियों का जम यहूदियों का जमकर कत्लेआम शुरू होता है, यानी कि यहूदियों को मारा जाता है। और इसी दौर में यरूशलेम की उसी जमीन पर जहां आज अल अक्सा मस्जिद है, जो विवाद का केंद्र बना हुआ है, और आप देखिए वहां ईसा मसीह का जन्म होता है। और ईसा एक यहूदी थे, लेकिन वो अपनी विचारधारा से लेकर आए थे, उनकी अपनी विचारधारा थी। उन्होंने अपने धर्म का प्रचार किया तो रोमन और यहूदी दोनों को पसंद नहीं आया, उनकी विचारधारा आप लोग के ये पसंद नहीं आई। ईसा ने खुद को परमेश्वर का पुत्र कहा और चमत्कार किए। कई यहूदी उनके शिष्य बनने लगे और ईसाई धर्म की नींव पड़ी। और बस यहीं पर आप देखिए यहूदियों से वो गलती हो गई जिसकी भरपाई अगले 2000 साल तक करनी पड़ी। अभी भी आप देखते हैं कि करनी पड़ती है। ऐसा आरोप है कि यहूदियों ने ही रोमन गवर्नर पिलातुस को भड़काया और यीशु की शिकायत कर दी, और पिलातुस ने यहूदियों को खुश करने के लिए ईसा को सलीब पर चढ़ाकर मारने का आदेश दिया। कहते हैं कि तब यीशु की उम्र 30 से 33 साल बताई जाती है। यीशु की मौत यीशु की मौत में जिम्मेदार होने का कलंक यहूदियों के साथ चस्पा हो गया और ये श्राप बन गया। इसके बाद आप देखिए बात तो कई सदियों तक यहूदियों का नरसंहार हुआ। हालांकि पोप बेनेडिक्ट सोलहवें ने ईसा मसीह को सूली पर चढ़ाने के आरोप से यहूदियों को मुक्त करार दिया, लेकिन तब तक आप देखिए बहुत देर हो चुकी थी। इतिहास में इस घटना के कारण इतना रक्त बहा जिसकी कोई दूसरी मिसाल नहीं मिलती है। और यहूदी धर्म के आलोचकों के मुताबिक यहूदी धर्म को धार्मिक श्राप मिला है और उसका एक बहुत बड़ा कारण ईसा की मृत्यु में रोमन का साथ देना था। यीशु के बाद दुनिया में जहां भी ईसाई साम्राज्य स्थापित हुए वहां यहूदियों के रक्त से होली खेली गई। लेकिन इन दो धर्मों की लड़ाई में इस्लाम की एंट्री कब और कैसे हुई, ये जानना भी बड़ी दिलचस्प है।
अब आप देखिए, यहूदियों को मिले धार्मिक श्राप का पहला नजारा ईसा की मौत के करीब सैंतीस साल बाद देखने को मिला, जब यहूदियों ने इजराइल पर राज कर रहे रोमन साम्राज्य के खिलाफ बगावत कर दी और बदले में रोमन सेनाओं ने यरूशलेम को रौंद डाला और ऐसा कत्लेआम इतिहास में नहीं देखा गया है, यानी कि यहूदियों को मारा गया। और कहा जाता है कि एक ही दिन में करीब एक लाख से ज्यादा यहूदियों को कत्ल कर दिया गया और सेकंड टेम्पल भी नेस्तानाबूद कर दिया गया, यानी कि उसे भी मिटा दिया गया। यहूदियों की बहुत सी धार्मिक किताबों और धार्मिक चिन्ह और महत्व की चीजें भी तबाह हो गई इसमें। यहीं से शुरू होता है यहूदी डायस्पोरा, जो साल 1917 तक जारी रहा, करीब 1900 साल तक कत्लेआम हुआ इसमें। फिर आप देखिए, यहूदी डायस्पोरा का अर्थ है यहूदियों का इजराइल से भागना और दुनिया के दूसरे मुल्कों में शरण लेना। अब आप देखिए, कई बार आप लोग म्यांमार से सुनते रहते हैं ना कि वहां से भागकर भारत में आ जाते हैं लोग, क्योंकि वहां तानाशाही है। वो यूरोप, आप देखिए यहू, यहूदी यूरोप, अफ्रीका, अरब, एशिया तक में फैल गए, पर कत्लेआम नहीं रुका। रोमन को लगता था कि ईसाई और यहूदी एक ही हैं और वो दोनों का दुश्मन रहा, जबकि यहूदी और ईसाई एक दूसरे के खिलाफ लड़ रहे थे। और वर्चस्व का त्रिकोणीय मुकाबला अगले 300 साल तक जारी रहा। अरब में लाशों के पहाड़ खड़े कर दिए गए। ईसा 300 में आप देखेंगे बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट आया, कॉन्टेंट कॉन्स्टेंटिन the great, जो कि एक रोमन राजा था, उसने ईसाई धर्म स्वीकार कर लिया और वो पहला रोमन बादशाह हुआ जिसने ईसाई धर्म को चुना। और यहाँ से यहूदियों की मुश्किलें कई गुना बढ़ गईं, क्योंकि अब रोमन और ईसाई एक हो चुके थे, जबकि यहूदी बिल्कुल अकेले पड़ चुके थे इसमें। अब आप देखेंगे, अब तो क्या रोमन और क्या ईसाई, सभी ने मिलकर यहूदियों को कहीं ना का नहीं छोड़ा। ऐसे दौर भी आए जब यहूदियों पर कई तरह के प्रतिबंध भी लगाए गए। वो गुलाम नहीं रख सकते थे, बाहर शादी नहीं कर सकते थे, अपने आप देखेंगे कि धार्मिक स्थल नहीं बना सकते थे। और अगले 500 साल तक ईसाई ही यहूदियों के दुश्मन रहे, लेकिन ईस्वी 570 आ चुकी थी और यहूदी डायस्पोरा को करीब 500 साल पूरे हो चुके थे। इसी साल आप देखिए मक्का में हजरत मोहम्मद का जन्म होता है, यानी कि इस्लाम आ जाता है। ईस्वी में आप देखिए 622 में वो मक्का से मदीना गए और जिसे इस्लाम में हिजरी कहा जाता है। मदीना में तब अरबी कबीलों के अलावा अरबी कबीलों के अलावा आप देखिए ज़्यादा आबादी यहूदियों की थी और तीन मुख्य कबीले यहूदियों के पास थे। यहाँ पर आप देखिए इस्लाम और यहूदियों के बीच संधि हुई और जब मक्के से हमला होगा तो मुसलमान और यहूदी मिलकर उनका मुकाबला करेंगे। यहाँ से यहूदियों के जीवन में पहली बार इस्लाम की एंट्री हुई। इस्लाम के जानकार आरोप लगाते हैं, क्या आरोप लगाते हैं? ये आरोप लगाते हैं कि यहूदियों ने पैगंबर मोहम्मद के साथ धोखा किया और कई बार उनके दुश्मनों का साथ दिया और यहीं से यहूदियों इस्लाम के बीच अविश्वास और दुश्मनी की नींव पड़ी, जो आज भी आप देखते हैं बदस्तूर जारी है।
और इतिहास में मुसलमान और यहूदी हमेशा एक दूसरे के दुश्मन नहीं रहे, दोनों धर्म साथ साथ भी रहे हैं। और खलीफा उमर के दौर में आप भी ऐसा ही हुआ, जब मुसलमानों ने सातवीं शताब्दी में स्पेन को फतेह किया तो दोनों ने वहाँ अच्छा दौर भी देखा, लेकिन साल उन साल एक हज़ार निन्यानवे में यूरोप के ईसाई भी संगठित हो चुके थे और क्रूसेडर का क्रूर कालखंड आरंभ हुआ। और अब यूरोप से लेकर अरब के मैदान में दो बल, दो नहीं बल्कि तीन धर्म एक दूसरे से वर्चस्व की लड़ाई लड़ रहे थे। ईसाई, इस्लाम और यहूदियों के बीच जमकर तलवारें चली और साल बारह सौ इकहत्तर तक यूरोप के ईसाइयों ने धार्मिक युद्ध छेड़ दिया। वो पवित्र भूमि फिलिस्तीन और उसकी राजधानी जेरूसलम, जहां ईसा का जन्म हुआ था, उसे मुसलमानों ने छीनने के लिए युद्ध भी करने लगे। मुसलमानों से छीनने के लिए वो युद्ध भी करने लगे। स्पेन से धीरे धीरे मुसलमान और आप देखेंगे कि यहूदियों को बाहर निकलना पड़ा और यहूदी यहाँ तो या तो दुनिया के अलग हिस्सों में फैली या फिर हजारों की संख्या में भी अपने पूर्वज की पूर्वजों की धरती इजराइल लौटे और बस्तियां बसानी उन्होंने शुरू कर दी। भारी संख्या में यहूदी फिर से इजराइल लौटते हैं और बारहवीं सदी में आप देखिए मामलूक पीरियड और फिर उस्मानिया साम्राज्य के तहत रहने लगते हैं। और इस दौरान यहूदियों पर बहुत सी पाबंदियां भी लगाई गई, लेकिन मरता क्या ना करता, उनको सब कुछ सहना पड़ा। और पिछली कई सदियों से अपने घर के लिए भटक रही यहूदियों का सब्र जवाब दे गया और उनको लगा कि अब कुछ करना होगा, नहीं तो आप देखें आने वाली पीढ़ियों आने वाली पीढ़ियों को क्या मुँह दिखाए दिखाएंगे और कब तक इस तरह भटकते रहेंगे। इस विचार को केंद्र बिंदु रखकर सत्रहवीं शताब्दी में हस्कला मूवमेंट ने जोर पकड़ा और यहूदी राष्ट्रवाद की कल्पना ने पहली बार जन्म लिया। अब यहूदी अपने लिए एक जमीन का टुकड़ा चाहते थे जहां वो अपनी नस्ल को पाल सकें। यहूदी ने अपने धर्म को फिर से पुनर्जीवित किया और तय किया कि एक देश तो उनके हिस्से होना चाहिए, यानी कि एक तो उनकी जमीन होना चाहिए। और कहते हैं कि उस्मानिया साम्राज्य में भी यहूदियों की हालत अच्छी नहीं थी और जिसके कारण इन्होंने रूस में भी शरण लेने की कोशिश की, लेकिन वहां भी इनका नरसंहार ही हुआ। ईसा की मृत्यु के साथ आप देखिए चल रहा रहा, शराब परछाई बनकर चलता रहा। फिर आप देखिए यहूदियों को यहूदियों को पोलैंड और लिथुआनिया में सुरक्षित ठिकाना मिला, पर वो भी लंबे समय तक, लंबे अरसे तक ना रहा, क्योंकि ये भी तो किराए की ही जमीन थी उनके लिए। और आप देखिए बहरहाल अगले संकट से बेखबर यहूदियों ने पोलैंड में खुद को फिर से संगठित किया। ऐसा लगने लगा था कि अब यहूदियों को उनके अधिकार मिल जाएंगे, क्योंकि नेपोलियन ने फ्रांस की क्रांति के बाद इन्हें फ्रांस बुलाया, लेकिन जल्द ही वहां भी इनके दुश्मन पैदा हो गए। यहूदियों ने ना तो कभी ईसो को और ना ही कभी हजरत मोहम्मद को पैगंबर का दर्जा दिया। यही कारण है कि आप देखेंगे इनको ईसाई और मुसलमानों ने कभी गले नहीं लगाया और कुछ अरसे तक साथ रहा, लेकिन लंबा ना चला इनका। और कहना गलत नहीं होगा कि मुट्ठी भर यहूदियों को अपने धर्म पर टिके रहने की बड़ी कीमत भी चुकानी पड़ी। अगर आप देखिए ये समझौता कर लेते तो ये शायद बच जाते, इतना इन्हें तंस ना झेलना पड़ता।
अब तक पहले विश्व युद्ध का बिगुल बज चुका था। 1914 से आप देखते हैं कि 1918 तक जो विश्व युद्ध चला था ना पहला, उसी की बात हो रही है। यहाँ से ब्रिटेन की एंट्री मिडिल ईस्ट में होती है और इजराइल की भूमि पर आप देखिए मुसलमान भी रह रहे थे और यहूदी भी, इजराइल भी, यहूदी भी, ये इजराइल भी था और फिलिस्तीन भी। जिस तरह ब्रिटेन ने भारत और पाकिस्तान का बंटवारा कर कभी न समाप्त होने वाली दुश्मनी पैदा कर दी थी, ठीक उसी तरह उसी कालखंड में यहूदियों को उनका अधिकार दिलाने का भी साझा इन्होंने दिया, यानी कि आप देखते हैं झांसा दे दिया इन्हें। और कहते हैं बदले में समर्थन लेते रहे और आखिर में जब चौपट करके चले गए पहले विश्व युद्ध के साथ ही उस्मानिया साम्राज्य का अंत हो जाता है। इजराइल में बचे यहूदी मुसलमान जो अपने अपने लिए मुल्क चाहते थे, पहले विश्व युद्ध की समाप्ति के साथ ही आप देखेंगे इजराइल के हिस्से में यहूदी आबादी जमना शुरू हो गई और जिसका असर दूसरे विश्व युद्ध के बाद दिखा। क्या दूसरे विश्व युद्ध के बाद दिखा। और फर्स्ट वर्ल्ड वार और सेकेंड वर्ल्ड वार के बीच का समय यहूदी इतिहास का सबसे काला अध्याय साबित हुआ। जर्मनी के जरिए हिटलर ने दुनिया को हिला दिया और शुरू होता है यहूदी होलोकॉस्ट का चैप्टर। ये कहा जाता है कि करीब 60 लाख यहूदियों को हिटलर ने गैस चैम्बर में मरवा दिया था, जो बच गए उनकी हालात मुर्दे जैसी थी। इस दौरान जर्मनी समेत यूरोप के बहुत से हिस्सों में यहूदी अमेरिका और इजराइल पहुंचते हैं। क्या अमेरिका और इजराइल पहुंचते हैं? अमेरिका पहुंचने वाले यहूदियों में से एक थे दुनिया के सबसे बड़े वैज्ञानिक शुमार अल्बर्ट आइंस्टाइन, जो जर्मनी में पैदा हुए थे पर अमेरिका में जाकर उन्होंने शरण ली थी, अपनी जान बचाई थी। और दूसरे विश्व युद्ध में हिटलर की हार हुई और संयुक्त राष्ट्र की स्थापना होती है। और फिर आप देखेंगे कि इजराइल फिलिस्तीन संघर्ष अगर आप लोग देखें, एक बाल्फोर घोषणा देख लीजिए। इजराइल फिलिस्तीन के बीच संघर्ष की नींव वर्ष 1917 में रखी गई थी, जब तत्कालीन ब्रिटिश विदेश सचिव आर्थर जेम्स बाल्फोर ने बाल्फोर घोषणा के तहत फिलिस्तीन में यहूदियों के लिए नेशनल होम हेतु ब्रिटेन का आधिकारिक समर्थन व्यक्त किया था। यानी कि यहूदियों के लिए एक राष्ट्र बनाने की बात की बात हो रही है। फिलिस्तीन के निर्माण की बात करें तो अरब और यहूदी हिंसा को रोकने में असमर्थ ब्रिटेन ने वर्ष 1948 में फिलिस्तीन से अपनी सेनाएं वापस बुला ली और प्रतिस्पर्धी दावों का निपटान करने की जिम्मेदारी नवनिर्मित संयुक्त राष्ट्र पर छोड़ दी, जो संयुक्त राष्ट्र संस्था बन चुकी थी ना, उसी पर। संयुक्त राष्ट्र ने आप देखिए फिलिस्तीन में स्वतंत्र यहूदी और अरब राज्य के निर्माण के लिए एक विभाजन योजना प्रस्तुत की, जिसे अधिकांश अरब देशों ने अस्वीकार कर दिया था, रिजेक्ट कर दिया था। अगर आप देखें अरब इजराइल युद्ध देखें 1948 का, तो 1948 में इजराइल की स्वतंत्रता की यहूदी घोषणा के बाद से पड़ोसी अरब राज्यों ने इजराइल पर आक्रमण शुरू कर दिया और इन युद्धों के अंत में इजराइल ने संयुक्त राष्ट्र की विभाजन योजना की अपेक्षा लगभग 50% अधिक क्षेत्र पर नियंत्रण कर लिया था। और आप देखिए संयुक्त राष्ट्र की विभाजन योजना, तो फिर आप देखेंगे कि इस योजना के अनुसार जॉर्डन ने वेस्ट बैंक और यरूशलेम के पवित्र स्थलों मिस्र ने गाजा पट्टी पर नियंत्रण प्राप्त कर लिया, किंतु यह फिलिस्तीनी संकट को हल करने में विफल रहा, जिसके कारण आप देखिए 1964 में फिलिस्तीनी मुक्त संग, मुक्ति संगठन का गठन होता है।
और फिलिस्तीनी मुक्ति संगठन पीएलओ की अगर हम लोग बात करें तो फिलिस्तीनी मुक्ति संगठन की स्थापना फिलिस्तीन को इजराइल और यहूदी प्रभुत्व से मुक्त कराने तथा अरब राज्यों पर मुस्लिम राज्यों का प्रभुत्व स्थापित करने के उद्देश्य से की गई थी। और संयुक्त राष्ट्र ने 1975 में आप देखिए पीएलओ को पर्यवेक्षक का दर्जा प्रदान किया और फिलिस्तीनियों के आत्मनिर्णय के अधिकार को मान्यता दी। और छह दिवसीय युद्ध, तो ये आप देखिए उन्नीस सौ सड़सठ की बात है। उन्नीस सौ सड़सठ के युद्ध में इजराइल सेना ने सीरिया से गोलान हाइट्स, जॉर्डन से वेस्ट बैंक और पूर्वी यरूशलेम तथा मिस्र की सीनाई प्रायद्वीप व गाजा पट्टी पर कब्जा कर लिया। और ऐसा आप देखते हैं कि अभी वर्तमान में ऐसा कहा जाता है कि इजराइल के पास आप देखिए एक से डेढ़ लाख सेना है, लेकिन आप देखते हैं कि दुनिया के बड़े बड़े देश जो आप देखते हैं कि शक्तिशाली हैं, जो आसपास लगे हुए हैं, लेकिन वो उसे भी युद्ध में परास्त कर देती है। और ऐसा कहा जाता है कि यहाँ की शिक्षा में आप देखते हैं कि सैनिक शिक्षा दी जाती है और कहते हैं कि 30 से 40 लाख लोग इनमें से तैयार रहते हैं युद्ध लड़ने के लिए, देश की रक्षा के लिए। इस तरह का राष्ट्रवाद भी है उनमें। कैंप डेविड एकॉर्ड्स ये 1978 में अमेरिका की मध्यस्थता में मध्य पूर्व क्षेत्र में शांति के लिए रूपरेखा ने इजरायल और उसके पड़ोसी राज्यों के बीच शांति वार्ता तथा फिलिस्तीनी समस्या के समाधान के लिए मंच प्रदान किया, किंतु इसकी उपयोगिता ना के बराबर रही। क्या ना के बराबर रही। फिर आप देखिए हमास का उदय, अभी आपने देखा है जो इजराइल पर आक्रमण किया ना, ये हमास ने किया है उन्नीस सौ सतासी में। हमास मिस्र के मुस्लिम ब्रदरहुड की एक हिंसक शाखा थी जो हिंसक जिहाद के माध्यम से अपने एजेंडे को पूरा करना चाहती थी। अमे, हमास अमेरिका इसे आतंकी संगठन मानता है। वर्ष 2006 में हमास ने फिलिस्तीनी प्राधिकरण के विधायी चुनाव में जीत दर्ज की और 2007 में फतेह को गाजा से अलग कर दिया और साथ ही फिलिस्तीनी आंदोलन को भौगोलिक रूप से भी विभाजित कर दिया। गाजा पर आप देखते हैं कि हमास का ही नियंत्रण है। उन्नीस सौ सतासी तो वेस्ट बैंक और गाजा के नियंत्रण वाले क्षेत्रों में तनाव चरम पर पहुंच गया, जिसके परिणाम स्वरूप पहला इंतिफादा फिलिस्तीनी विद्रोह हुआ। यह फिलिस्तीनी उग्रवादियों और इजरायली सेना के बीच एक छोटे युद्ध में परिवर्तित हो गया था। ओस्लो समझौता, ये आप देखते हैं कि उन्नीस सौ तिरानवे ओस्लो समझौता के तहत इजराइल और पीएलओ आधिकारिक तौर पर एक दूसरे को मान्यता देने एवं हिंसात्मक गतिविधियों पर रोक लगाने पर सहमत हुए। ओस्लो समझौते द्वारा फिलिस्तीनी प्राधिकरण की भी स्थापना की गई, जिसे गाजा पट्टी तथा वेस्ट बैंक के कुछ हिस्सों में सीमित स्वायत्तता स्थापित हुई। और 2005 में आप देखिए इजराइल ने गाजा क्षेत्र से यहूदियों को वापस लाना शुरू कर दिया था। हालांकि इजराइल ने सभी सीमा पारगमन की पर कड़ी निगरानी बनाए रखी। 2012 में आप देखिए संयुक्त राष्ट्र में फिलिस्तीन का दर्जा अब गैर सदस्य पर्यवेक्षक राज्य का है। अगर हम लोग बात करें पड़ोसी देशों के साथ इजराइल का क्षेत्रीय विवाद, तो West Bank West Bank Israel और जॉर्डन के बीच स्थित है। रामल्ला वेस्ट बैंक के प्रमुख शहरों में से एक है, जो फिलिस्तीन की वास्तविक प्रशासनिक राजधानी है। वर्ष उन्नीस सौ सतासी के, माफ करिए उन्नीस सौ सड़सठ के युद्ध में इजराइल ने इस पर कब्जा कर लिया था और पिछले कुछ वर्षों में वहां बस्तियां भी बसा ली हैं। गाजा की अगर हम लोग बात करें तो गाजा पट्टी इजराइल और मिस्र के बीच स्थित है। इजराइल ने वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ के बाद इस पर नियंत्रण कर लिया था, किंतु ओस्लो शांति प्रक्रिया के दौरान अधिकांश क्षेत्र में गाजा शहर व दिन प्रतिदिन के प्रशासन से नियंत्रण हटा लिया। 2005 में इजराइल ने एक तरफा यहूदी बस्तियों को गाजा क्षेत्र से हटा दिया, लेकिन इससे यहाँ पर अन्य राज्यों की पहुंच को नियंत्रित करना जारी रखा। एक आप देखें गोला गोलान हाइट्स, ये उन्नीस सौ सड़सठ के युद्ध के दौरान इजराइल ने सीरिया से गोलान हाइट्स पर कब्जा कर लिया था। वर्ष उन्नीस सौ इक्यासी में इस पर पूर्ण रूप से कब्जा कर लिया और हाल ही में संयुक्त राष्ट्र अमेरिका ने आधिकारिक तौर पर यरूशलेम और गोलान हाइट्स को इजराइल के हिस्से के रूप में मान्यता भी दे दी है। और आप देखते हैं कि इजराइल के साथ अमेरिका खड़ा हुआ है, आप समझ रहे हैं आप लोग। और फिलिस्तीन के साथ आप देखते हैं अरब देश तो हैं ही, मुस्लिम देश जो हैं वो इसके साथ रहते हैं। और आप देखते हैं कि भारत भी ये उनकी तरफ ये भी बात कहता है, भारत कहता है कि फिलिस्तीन को एक तरह से उनकी जमीन मिलनी चाहिए, उन्हें उनके अधिकार मिलने चाहिए, लेकिन आतंकी घटनाओं के खिलाफ है भारत, ये भी आप लोग याद रखिएगा। आप लोग पंडित जवाहरलाल नेहरू को देखिए, इंदिरा गांधी को देखिए, अटल बिहारी वाजपेयी साहब को देखिए, उनके उस पुराने भाषण पढ़िए, उठाइए, देखिए, तो आप लोगों को ये साफ दिखाई भी देगा। तो यही कहानी है आप देखेंगे फिलिस्तीन और इजराइल के विवाद की। इस तरह के टॉपिक के बारे में एक सामान्य जानकारी आप लोग जरूर रखा करिएगा। आपका कोई सवाल हो मेरे लिए, सुझाव हो तो आप लोग जरूर बताइएगा।